उत्तर प्रदेश के पूर्ट मुखिमंद्री, समाजवादी पार्टी के नास्टी अर्णच, आधनी अख्लेश यादोजी, समाजवादी पार्टी के इस छेट्र से माननी इडायटी, समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी, और आपके समर्थन से, जो यहां से चुनाओ जीतने जा रहे हैं, मनोज कुमार ये के लिए एक बार जोड़ा तालिया आप लोग मिलके बजा दीए, समाजवादी पार्टी के समी मानने लेता गर, कॉंग्रिस पार्टी के हम आद्ली पार्टी के निता कारे करता गर, साथियों और दोस्तों कहां से सुनो करें और कहां खथम करें, वतन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आसु बहाने लगेंगे वतन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आसु बहाने लगेंगे अगर फिल में खो गई आदमियत तो उसे धूरने में जमाने लगेंगे आदमियत का, इंसानियत का प्रत्ल किया जा रहा है मौजुदा सरकार के अंदर उसको बचाने के लिए हम सारे लोगे गठा हुए है और उत्तर प्रदेश के अंदर अख्रेस यादाजी के देत्रित में जो इंडिया गडबंदन के लड़ाई चल रही है हम सब को संकर्प लेना है कि उत्तर प्रदेश की राजनीती से भी भार्ती बंता पाती की राजनीती को नफ्रत की राजनीती को खतम करना है इंसानियत की, मुहबबत की, भाईचारे की एक्ता की राजनीती को जिन्दा करना है, आगे बढ़ाना है और समाजवादियों का तो इतिहास यही रहा है मैं एक दिन बता रहा था चलेशी को मैं समाजवादियों जन सवा में था मुझे किरफ्तार किया सुल्तानपुर के जिराम परसासल में और हमारे दोसाती जेल में रह गए मैं अपनी जमानत उठा के दुबारा जेल में गया छे बहीने जेल में रहके आए हूँ और निकलते ही नरिंदर मोदीजी से मैंने कहा आपकी किसी जेल लाखी और मुकलमे से में डरने वाला रही हूँ मेरे जेल जितना बेद़ना चाहते हो लगा मुकत में जितने लगाना चाहते हो चलाओ याची जितनी चलाने चाहते हो जितनी तुम लाचिया चलाओगे उससे जाना हमारे सीने और कंदे उन लाचियों का सामना करने के लिए तैयार रहेंगे जुल्म की इंतिहां कर दी दस साल हो गए इस सरकार को ये नहीं बताते कि क्या किया दस साल में एक के बाद दूसरा जुमला दूसरे के बाद तीसरा जुमला लोगों ने कहा मोधी जी का संकल पत्र आया है मैंने कहा ये संकल पत्र नहीं है जुमला पत्र है जुमला पत्र चुम्ला बोलने का काम करते है पुदान मंत्री जी क्या कहता 2014 में आपसे बोले भाईयों और मेहनों दो करोन नोकरी नोजवानों को हर साल दूंगा फिर कहने लगे किसानों की आए दो गुना हो जाएगी फिर कहने लगे देश से महगाई खतम होगी फिर कहने लगे इतना काला धन लाएगे कि हर आदमी के खाते में कितना जमा हो जाएगा जोड से बोलिये पंदरा राग खाते पंदरा पैसे भी नहीं आए पंदरा पैसे भी नहीं आए और हमारी माताओं बहनों ने अपने पती से बचा कर जो 1500 की नोट संदूक में रखी थी कि बेटी की शादी होगी तो ये पैसा काम आएगा जब छोटा सा धर बनाना होगा तो पैसा काम आएगा कोई पीमार हो जाएगा तो ये पैसा काम आएगा नरेंदर बोदी जी ने कहा माताओ और बहनों यही काला धन है लाइन में लग के इसको जबा करते है उसको भी जबा करा लिया लोड बनी करती दे इसके अंदर काला धन तो आया नहीं आप याद रखिएगा एक ही आदमी को हिंदुस्तान की सारी संपत्ती देते जा रहे है अपने दोस्त को सारी संपत्ती देते जा रहे है दोस्त क्या नाम है जोसे बोलिए अडानी तो हम आदेनी अख्लेस यादोदी के मेत्रुत में इंडिया के लिए काम करेंगे और प्रधान मंत्री नरियंदी मोदी जी अडानी के लिए काम करेंगे याद रखना याद रखना याद है आपको मुख्य मंत्री थे अख्लेस यादोदी एंबूलेंस की सेवा आपर चलाई यादोदी तो यहाद बिरोगारी भट्ता उस समय दिया गया लैब्टाप पहुटा गया इस्कूल बनाने का काम अस्पताल के बनाने का काम बड़े बड़े हाईवे बनाने का काम अख्लेस यादोदी के नेत्रित में उत्तर प्धेश के अंगर हुआ तो अख्लेस यादोदी एंबूलन्स की सेवा देते हैं बेरोज़गारी भट्ता देते हैं लैब्टॉप देते हैं और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी क्या करते हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी क्या करते हैं एक चुनावी सवा में भासर दे रहे थे मोधी जी उन्हों ने कहा ये तो जब चुनावी रेली में जाते हैं तो कहते हैं भाईयों और और जब दान मंत्री जी जाते हैं रेलियों में तो कहते हैं गाओं गाओं में कबरिस्तान है तो समसान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कहते हैं गाओं नहीं कहते हैं हमको समसान नहीं चाहिए हमको अपने बच्छों के लिए स्कूल चाहिए अस्पतार चाहिए, अच्छी सिख्षा चाहिए, बिजली चाहिए, पानी चाहिए क्या करना है अग्यस में? चुलिन सरकारों को बर्खास्त कर रहे हैं चुलिन सरकारों को तोर तोर के गिरा रहे हैं चार खंट में एक आधिवासी नेता एक मुख्यमंत्री को हेमन सुरेन को पकल के जेल में डाल दिया दिली के तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री को लोगप्रिय मुख्यमंत्री को अर्लिन के ग्रिवाल को पकल के जेल में डाल दिया आज मैं पूछना चाहता हूँ आप लोगों से नदीना के लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ जरा हमको बताओ अगर कोई आजमी चुनाव चीत रहा होता है तो अपने विरोधियों को गिरिफदार कराता है क्या गिरिफदार कराता है क्या गिरिफदार कराता है क्या हरे अखले सियादो जी को CBI का नोटीस कामरिस पार्टी का खाता सीच कर दिया कहीं किसी को पकलते हो कहीं किसी को पकलते हो और 2014 के बाद हिंदुस्तान में एक वासिंग मसीन आई है जिसका नाम है नरिंदर मोदी वासिंग मसीन बड़े बड़े भेस्टाचारियों का पाप दोते थे एक फिलिम आई थी राम तेरी गंडा मैली हो गई पापियों के पाप दोते हो धोते भाजपाईयों के लिए मैं कहना चाहता हूँ भाजपा तेरी पाटी मैली हो गई गुनेहगारों के पाप धोते धोते प्रदान मंद्री जी कहते हैं हमारी गारंटी है कहते हैं मोदी की गारंटी है एक भी भस्ताचारी को नहीं छोड़ोगा इसकी गारंटी है मैंने का मोदी जी बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं ये मोदी की गारंटी है किसी भ्रस्ताचारी को नहीं छोड़ूगा इस बात की गारंटी है पूरफ से लेके पस्चिंता उत्त से लेके डक्षिंता जितने भ्रस्ताचारी है सब को भी जेकी मैं सामिल करूँगा इस बात की गारंटी है गलत तो नहीं कह रहा हूँ गलत तो नहीं कह रहा हो अजीब पबाद पे 70,000 तरों का भोटाले लगाते हो उसको अपने साथ साविल कर लेते हो छगन मुझबल पे ब्रस्ता चार का रो बीजेपी के साथ प्रफुल पोटेर पे ब्रस्ता चार का रो बीजेपी के साथ नारान नाने पे बरस्ता चार कारो बीजेपी के साथ असोफ चोहर पे बरस्ता चार कारो बीजेपी के साथ हसन मुस्रिप पे बरस्ता चार कारो बीजेपी के साथ तपस राज पे बरस्ता चार कारो बीजेपी के साथ चनादा नेक्टी पे भरस्ताचार कारों, बीजेपी के साथ, हेमन्त विस्तर्मा पे भरस्ताचार कारों, बीजेपी के साथ, सारे भरस्ताचारियों को, अपने पार्टी के साथ सामिल कर देते हो मोदी जी, तो इसलिए मैंने बीजेपी के लिए नारा दिया है, जो जितना ब बत्ता है बाकू कब्बर सिंग और उसामा बिलादेन अहिंसा पर उतेज देना कि इतना हैंकार हो गया मोदी जी को घाना उधरा तेस्वर में सुनाओगा आपको वने गाना आज राम नॉमी का दिन है आप सब को राम नॉमी के सुद्धाम का मैं भी देता हूं लेकिन याद दीजिए कितना हैंकार इनके मन में क्या खेर हैं जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे क्या गाना है जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे नरेंदर मोधी जी आप अपने मन में इतना हैंकार मत पालिए आप राम को लाने वाले कोई नहीं है भगवान उपरवाना वो हमको लाया है और हम उसके हिसाब से काम करेंगे और हिंदु धर्म जो हमें सिच्छा देता है हिंदु धर्म कहता है वसुदेव कुटुम्वकम पूरा विश्व हमारा परिवार है हिंदु धर्म कहता है धर्म की जैहो अधर्म का नासो प्रा और कहते हो हिंदूओं का भला कर रहे हिंदूओं का भला कर रहे हैं अख्लेश दी बैठे हैं मैं इंसे पूछना चाहता हूं आप सबसे पूछना चाहता हूं इस देश में सबसे बड़ी आबादी किस की है भाई किस की है आद आबादी सबसे बड़ी हिंदूओं की बेरोज से चार बढ़ेगा तो सबसे अदर नुक्सान किसका हिंदों का आपने इस देश के नौजमानों को चार साल के अगनी भी योजना में लगा दिया यह हमारे जवान बैठें यह जवान दिल्ली के अंदर भी जब दिल्ली पुलिस के जवान शहीद होते थे सरकार उनकी चिलता नहीं करती थी भारत के पहले मुख्यमंत्री अर्विंद के द्रिवाल जिन्हों ने कहा सीमा का जवान हो यह गुली पुलिस का जवान अगर उसकी शहादत होगी तो एक करोंड रुपए की सम्मानदासी उसके परिवारवालों को दी जाएगी हम देश वक्त हैं हमारे पु इम मरां बेकर को मानने वाले हैं इसनिए अखले सह आदो झीने फौर्मॉला दिया और नारागा ke अब सरकार के बनेगी वह पीडिये के लिए के काम करेगी पीडिये के लिए के और इन नफरत फैलाने वाले लोगों से हमको लड़ना है, इनसे संघर्स करना है, इनसे किसी मामले में पीछे रहने का काम नहीं करना है, मैं भगस सिंग की लाइन पढ़ रहा था, जेल में जब था, उनसे मिलने आया उनके भाई, फांची की सजा हो चुकी थी, भगस सिंग क कोई चिठी लिखी और चिठी के आंत में दो लाइने लिखी, उन्हें ये फिक्र है हरदम, नया तरजे जफा क्या है, जफा मत्तब होता है अत्याचार, उन्हें ये फिक्र है हरदम, नया तरजे जफा क्या है, हमें भी शौक है देखे सितम की इंतिहां क्या है, हमें भी श प्रिवाल पर आप कितना अत्याचार कर सकते हैं हैमन सुरेन पर कितना अत्याचार कर सकते हैं समाजवादियों पर कितना अत्याचार कर सकते हैं अरे समाजवादी तो आंदोलन की कोग से पैदा हुए है आमादनी पार्टी भी आंदोलन के कोग से पैदा हुई पार्टी है का सर्मिंदा हो जाओगे इसलिए मैं आप सबसे कहने के लिए आया हूँ यह अंतिम चुनाव है दोहजार चुनाव का चुनाव आपने सुनावगा अख्लेश का अगदा दिनक लिखा आयोध्या का सांसच लल्लु सिंग कहता चार सो सीट देदो सम्मिधान बदलना है पूर्ण केंडरी मंत्री भारती जन्ता पार्टी के कहते है चार सो सीट देदो सम्मिधान बदलना है जोती मिंदा भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासी कहते है चार सो सीट देदो सम्मिधान बदलना है मेरच के प्रत्यासी अरुल गोबिल जिसको सीदे मोदी जी ने उत रहा है वो कहते हैं 400 सीट देदो सम्धिधान बदलना है मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ पिछडों से दलितों से सोसितों से वंचितों से अर्फसेंखकों से आधिवासियों से सबसे हाथ चोड़ के पील है बाबा साथ डॉक्ट भीम राम बेट करने सम्धिधान के निर सम्धिधान अगर बदल गया तो याग रखना वोड़ की ताकत आपसे चीन ली जाएगी चुनाओ खतम करेंगे हिंदुस्तान बेग्साही लाएंगे किम जयंक का सासन यहाँ पर लाएंगे पूतीन का सासन यहाँ पर लाएंगे इसलिए मैं आप सबसे कहने आया हूँ मनोच कुमार को साइकल पे बतन दबाके इतनी ताकत लगा दीजिए कि दूसरे प्रत्यासियों की यहाँ जमानत जब्थ हो जाए समाजवादी पार्टी का प्रत्यासी इंडिया गडवंदन का प्रत्यासी यहाँ से जीतना चाहिए इंडिया गडवंदन का प्रत्यासी समाजवादी पार्टी का प्रत्यासी जीतना चाहिए मैं अंत में एक ही बात कहके अपनी बात को खतम करूँगा आज किसान दुखी है नौजवान दुखी है माताय बहने दुखी है महगाई की मार हम सब झेल रहे हैं आज साहिए साथ सो किसानों की शहादत का हिसाब लेना है मोदी जी ने 2014 में कहा था भाईयों और बहनों घर से निकलना तो घर के सिलंडर को देखके निकलना इस बार मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ नदीना के लोगों आप लोग जब आप अपने घर से वोल देने के लिए निकलना तो घर का सिलंडर जरूर देखके निकलना घर का सिलंडर देखके निकलना अखलेश ही कह रहे थे मोटर साइकल भी बता देना मोटर साइकल भी देखके निकलना जिसमें 120 रुपए लीटर क तुमने सरसों का तेल खरीदा प्याज महगी खरीदी आलू महगा खरीदा महगाई आसमान पे पहुँच गया महगाई से बेरोजगारी से असुच्छा से छुटकारा चाहते हो तो यहां से समाजवादी पार्टी के कंडिडेट को जिता देना समाजवादी पार्टी के कंडिडेट को जिता देना भाई मनोच कुमादी के लिए दिमराज महिनत करके हो सकता है इस रहली के बाद अखलेसी दुबारा आपके बीक में रहली करने के लिए ना है उनको बहुत दूसरे छेतरों में जाना है एक एक कार करता अखलेस यादो बनके गाउगाने जाएगा चार दुने जादा महिनत करेगा आमादी पार्टी का कार करता लॉर्स पार्टी का कार करता और समाजवादी पार्टी को यहाँ से जिताने का काम करेगा साइकल को यहाँ से जिताने का काम करेगा साथियों और दोस्तों इनी शब्दों के साथ कि ये अमन विक रहा है चमन विक रहा है गरीबों के तन का कफन विक रहा है बाजारों में पहनों का तन विक रहा है और तुम भुरा न मानों तो कह दो इन बेईमानों के हाथों वतन विक रहा है इस बतन को बचाने के लिए हम सब को हिंदू-मुसल्मान अगणा पिछला दनिस सवन्ड की बाधाये तोरकर एक साथ काम करना पड़ेगा और सबन्ड छत्री समाज के लोगों को तो आप देखे कितना अप्रो से बड़ी बड़ी रैलिया हो रहे हैं ये लाखो लाखों को क्या हो गया एक रूपाला जी है इनके केंडर के मंत्री भारती जन्ता पाटी के वो छत्री समाज की बहु बेटियों पे सवाल उठाते हैं मैं हमसे कहना चाहता हूँ रुपाला जी अगर आपको हमसे ररना है हमसे ररिये हमारे समाज के बहु बेटियों पे सवाल उठाएंगे तो परदास्त लें किया जाएगा सूथ समेक आपको जवाद दिया जाएगा सब लोग मिलकर इकथा होकर बीजेपी को हराओ मोधी को हट कहाओ ताना साथ को हटाओ लोकतन को बचाओ सम्धान को बचाओ जैहिं इंकलाब जन्दाबाद